प्रिद्रसको नमश्कार 15 अगस्त 2023 मंगलवार के दिन पुष्य नक्चतर आ रहा है हमारे सास्त्रों की मानिता के अनुसार पुष्य नक्चतर में किया गया कोई भी उपाए बहुत जल्द फली भूत होता है उपाए का जो रिजट होता है वो सत परतिसत देखने को मिलता है यदि आपकी सादी में लगातार देरी बनी हुई है लगातार अडचने आ रही है बहुत ज़्यादा कोशिस करने के बावजूद भी कहीं पर भी सादी के लिए रिस्ता पका नहीं हो पा रहा है तो ये वीडियो आपके लिए है आज जो उपाए में आपको बताने वाला हूँ यदि आपने इस उपाए को अच्छे से समझ लिया और मेरे द्वारा बताए गए तरीके से 15 अगस्त 2023 मंगलवार के दिन पुश्यनक्छतर में कर दिया तो यकीन मान के चलिए आपकी साधी में चाहे कितनी भी बड़ी अरचन क्यों न आ रही हो ततकाल दूर हो जाएगी और विवा होने का एक परबल योग बन जाएगा ये उपाए जिन लड़के और लड़कियों की साधी में देरी बनी हुई है वो खुद कर सकते हैं और यदि खुद नहीं कर पाते हैं तो ऐसी सिच्वेशन में माता पिता भी अपने बच्चों की जलदी साधी के लिए ये उपाए कर सकते हैं वीधी विधान तरीका यही रहेगा जो मैं आपको बताने वाला हूँ कई बार जनम कुंडली में ग्रह और नक्चत्रों के कुछ ऐसे दुरियोग बन जाते हैं जिसके चलते विभा में लगातार विलंब होने वाली कंडिशन बन जाते हैं रिष्टे आएंगे बाते चलेंगी लेकिन कोई भी बात कोई भी रिष्टा सफलता तक नहीं पहुँच पाएगा बीच में ही ब्रेक हो जाएगा और कई बार तो ऐसा होता है कि सारी बाते फाइनल हो जाते हैं रिष्टा भी लगभग पक्का होने वाला होता है उसी समय कोई न कोई ऐसी बात निकल कर सामने आती हैं जिसके चलते बनी बनाई बात खतम हो जाती है यानि के उसी समय बिलकुल एंड पॉइंट पे जाकर के रिष्टा तूट जाता है और कई बार ऐसे रिष्टे आएंगे जो हमारे लेवल के नहीं होंगे और जो रिष्टा हमारे लेवल का होगा वो पक्का नहीं हो पाएगा तो प्रिदरसको विभा को लेकर के चाहे किसी भी परकार की समस्या आपके जीवन में चली हुई है विभा को लेकर के आपकी जनमकुली में चाहे किसी भी परकार का दुर्योग बना हुआ है आज जो उपाए मैं आपको बताने वाला हूँ यदि ये उपाए आप कर देते हैं तो सारे के सारे वो दोस्त जो विवहा में विलंब करने का काम कर रहे हैं ततकाल नश्ट हो जाएंगे और विवा होने का परबलयोग पन जाएगा उपाए बताओं इससे पहले आपसे निवेधन करना चाहूंगा यदि आप चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इस चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो विवहा से रिलेटिड सास्तर सम्मत सटिक जानकारी प्राप्त करने के लिए अभी इस चैनल को सबस्क्राइब क करके रखिए ताकि हमारी आने वाली इसी प्रकार की नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके और वो वीडियो आप आसानी से देख पाएं तो प्रिदर्सको ये उपाए आपने 15 अगस्त 2023 मंगलवार के दिन ही करना है इस दिन पुष्यन अक्षतर आ रहा है तो प् तो आप इस उपाए को शाम के समय भी कर सकते हो लेकिन यदि दोफैर से पहले यदि आप करते हो तो इसका रिजल्ट कहीं अधीक मिलेगा तो मैं तो यही कहूंगा कि सुभै के समय ही आपने ये उपाए कर देना है ये उपाए करने से पहले आपको सनानादी से निवर्त हो आपके पास लाल बुंदी के पांच लड़ू होने चाहिए, क्या होने चाहिए, लाल बुंदी के पांच लड़ू आपके पास होने चाहिए, पांच लोंग आपके पास होने चाहिए, बिलकुल साबुत लोंग होने चाहिए, तूठी फूठी लोंग नहीं चलेंगी, और क्य क्या होता है आप समझते हैं पूजा की समय जो कपूर हम जलाते हैं भगवान को दिखाते हैं उसी कपूर की मैं बात कर रहा हूं जहां से पूजा का समान मिलता है वहां से आपको ये कपूर आसानी से मिल जाएगा तो थोड़ा सा कपूर पांच लोंग और पांच लाल प्रूदि के लड़ो यह आपके पास होने चाहिए और साथ में एक दीपक होना चाहिए मिट्टि का दीपक कुन सा दिप आउली के दिन जो हम अपने घरों में दिये जलाते हैं उसी मिट्टी के दीपक की मैं बात कर रहा हूँ तो यहाँ पर आपको बत्ति की आवशक्ता नह नहीं घी लेना है बस केवल दिपक लेना है मिट्टी का तो ये चीजें आपके पास होने चाहिए ये चीजें लेकर के आपने हनुमान जी के मंदिर में चले जाना है आपके आसपास कोई भी हनुमान जी का मंदिर हो या फिर कोई और मंदिर हो सकता है उस मंदिर में हनुमान जी की परतिमा होने चाहिए, बस सरत इतने से हैं, तो हनमान जी की परतिमा के सामने जा करके, आप खड़े हो करके, सबसे पहले ये जो मिट्टी का दिपक अपने साथ आप लेकर आए हो, इस मिट्टी के दिपक में कपूर रख लेजिए, जो कपूर आप लेकर आए हो, वो पाच लोंग आप रख लीजिए, इसके बाद आपने इस कपूर को जला देना है, अपनी मनो कामना का चिंतन करते हुए, अब आपकी मनो कामना क्या है, जल्दी साधी हो जाए आपकी, यदि आप बच्चे हैं, लड़का और लड़की खुद कर रहे हैं, तो अपनी जल्दी स जल्दी साधी की कामना आपने करनी है, अपने मन ही मन में, यदि आप माता पिता हैं, बच्चों के लिए ये उपाय कर रहे हैं, तो अपने बच्चों की जल्दी साधी की कामना बोलते हुए, आपने उस कपूर को जला देना है, जब कपूर जलेगा, तो लोंग अपने प्राथना करनी है हनमान जी के चरणों में आपकी जो अरजी है वो रखनी है यानि कि आपकी जो भाव है मतलब जिस भी मनो कामना को लेकर के आप ये उपाय कर रहे हैं यानि कि जल्दी साधी के लिए उपाय कर रहे हैं तो आपने सचे दिल से सचे मन से हर्द्य से भाव से हन लिकिन साधी में लगातार देरी बने हुई है। अच्छा रिस्ता, मन चाहा रिस्ता, हमारे लेवल का रिस्ता, जैसा हम चाहते हैं ऐसा रिस्ता आ जाए। और साधी फिक्स हो जाए। प्रिदर्सक को पुष्य नक्षत्तर में इस परकार से ये उपाय यदि आप कर दोगे, मेरा विश्वास है। आपकी जो मनो कामना है वो अवश्य ही पूर्ण होगी। हनवान जी आपकी प्रात्ना को जरूर सवीकार करेंगे और उसको पूरा भी करेंगे। और मैं भी भगवान से प्रात्ना करूंगा कि है बाबा अनुवान जो भी मेरे प्यारे दर्सक किस वीडियो को देख रहे हैं और मुझ पर विश्वास करके ये उपाय कर रहे हैं तो उनके विश्वास को तूटने मत देना, उनकी मनो कामना अवश्य ही पूर्ण करना, ये यदि किसी भी परकार का दुर्योग बन गया है जिसके चलते साधी में देरी चली हुई है, उस दुर्योग का ततकाल समन कर देना, उस दुर्योग को नश्ट कर देना और जल्द से जल्द साधी होने के रास्ते खोल देना. तो प्रिदर सको ये उपाय आप जरूर कीजिए, ये उपाय करने से आपकी मनो कामना अवश्य ही पूर्ण होगी. यदि आप अपनी जनम कुंडली का विशलेशन मुझसे करवाना चाहते हैं, साधी में लगातार देरी बनी हुई है, उस देरी का कारण मुझसे जानना चाहत हैं, आपकी जनम कुंडली के आधार पर जवदी साधी होने के विशेस उपाय मुझसे जानना चाहते हैं, साधी कब होगी, साधी कहा होगी, कौन सी दिशा में होगी, कैसे प्रिवार में होगी, साधी के बाद का विवाइक जीवन कैसा रहने वाला है, आपको जीवन साथी कैसा मिलने वाला है यदि इस परकार की जानकारी आप मुझसे लेना चाहते हैं तो सक्रीन पर दिखाए गए WhatsApp नंबर पर आप अपनी जनम डिटेल लिख कर मेरे पास भेज सकते हैं और अपनी जनम कुंडली का सतीक विशलेशन मुझसे करवा सकते हैं जनम कुंडली विशलेशन की हमारी फीस होती है वो आपको पे करनी होती है उसके बाद आपको पूरी जानकारी दे दी जाती है तो प्रिदर सकूँ यदि आपको कारे करम अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक करना यदि पुन्य के भागिदार आप बनना चाहते हैं तो इसको सेर भी कर देना और यदि आप मुझसे लगातार जुड़े रहना चाहते हैं तो चैनल को सबस्क्राइब जरूर कर लेना आज के लिए बस इतना ही आगे फिर मिलेंगे तब तक के लिए नमस्का